अरे रहमत भाई क्या गलती होगी मेरे से अरे मिया हम आपको अपनी टेक्सी चलाने नहीं देंगे क्यूंकि आप आदमी नहीं पजामा हो आप हमारी टेक्सी को ट्रक समझ का चलाते हो कभी हमारी टेक्सी को ठोग डालते हो कभी हमारी टेक्सी का साइट का मिरतो डालते हो कभ अभी लफ़रानी मंग का तल्जा टेक्सी चला जी पेज़ दो अंदर जी आप अंदर जा सकते हैं कैसे हो रामन भाई हाँ अब बलू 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 भाई असलम वालेकूम मेरा भाई कितनी खुशी हो रही है तुम से मिलकर कितने दिनों के बाद एक दूसरे से मिल रहे हैं हाँ भाईया एक अरसा गुजरता है अरे चाय बाल आओ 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 बैठो अब बता मिया यह अचानक पूना से यहां किसे दुरूरी काम से आए हो नहीं रहमन भाई उन्ने हमने हमेशा के लिए छोड़ दिया है पर क्यों बलू भाई इंसान को उसी गलतियों के सजा तो मिलती ही है लेकिन मुझे अपनी घलतियों की बहुत बड़ी सजा मिली है मैं कुछ समझा नहीं रहमत भाई तुम तुम मुझे शुरू से ही जानते हो तुमें घुस्से का कितना तेज हुआ करता था जरा-जरा सी बात पे मैं मार पीट कर बैठता था मैं मनसुक भाई नमस्ते अब होसेन भाई मैं अपनी यूनियन के ओफस में अपनी शिकायत लेकर आया हूं क्या हूआ मनसुक वागमारे और उसके आदमी मुझे मेरी टैक्सी में शराब और गैर कानूनी माल सप्लाइए करने के लिए बोलते हैं और जब मैं मना करता हूं तो मुझे और मेरे बीवी बच्चों को जान से मारने की धमकी देते हैं मनसुक भाई और टैक्सी में सवारी छोड़ो यह शराब और क्या फरक पड़ता हो अच्छा इसका मतलब है तुम भी वागमारे के साथ मिलकर ये गैर कानूनी काम करते हो मैं पुली स्टेशन में जाके रिपोर्ट करूंगा तु पुली स्टेशन को जाएंगा हाँ हाँ मैं जाओंगा पुली स्टेशन देखता हूं मुझे कौन रोकता है मैं रोकेगा स्टब करेगा मैं वाग्या वाग्या मांजे वाग्या मारे फर्गेट मी नट क्या बोला तू तुम क्या समस्ते हो मैं तुमारे डर से पुली स्टेशन नहीं जाऊंगा तुझे आईला टेक्सी का टायर पंचर हो जाए तो चेंज करने के लिए स्टेप नी होती है लेकिन अगर इस टेक्सी का टायर पंचर हो जाए मंजे तंगडी बंगडी तूट जाए तो कैसे जाएगा सुना हुसेन भाई, क्या बोल रहा है? मंसुक भाई, तुम शिकाइद करने को आले अनुवाग मारे, तुम कुछ हजा देने को कोई दे क्यो भाई? क्यो मार रहे थे? कैसे? इससे मैं समझा रहा था समझा रहे थे? अरे भाईया समझाया तो जुबान से जाता है इस तरह हाथों से नहीं वाग मारे हमेशा हाथों की भाशा समझाता है ऐस्सा क्या? हरे बड़े मिया हाथों की भाशा ये नहीं समझता मगर मैं बहुत अच्छी तरह समझता हूँ क्या बोला तो अबे चौप करो करो हुख. हुख. अपना अजे रादा से प्यार करता था ए शादी के बाद रोज सुबह तुम प्यार से शादी के बाद रोज सुबह तुम प्यार से गाल पे पपी दे देना लाला शादी के बाद रोज सुबह तुम हाथों में हर शादी के बाद रोज सुबह तुम हाथों में नोटों की थपी दे देना तु मेरी घर वाली होगी मैं तेरा घर वाला प्यार से मेरे घर को चलाना निकले ना दीवाला प्यार से ओ मेरे सजना तेरा पेट नगर ने वाला प्यार से ओ भोले बलमो तेरा घर भी नचलने वाला इसलिए तुम शादी के बात हातों में इसलिए तुम शादी के बाद हातों में नोटों की ठपी दे देना समझे शादी के बाद रोज सुबह तुम प्यार से गाल पे पपी दे देना खरवाली का प्यार अगर घरवाले को मिल जाए घरवाला फिर महनत से तिसमत भी कमा कर लाए तीरी महनत के इंजिन को प्यार का इंधन दूँगी लेकिन मैं घरवाली बन के नोट की ठपी लूँगी नोट की ठपी लेना मगर एचाने मन गाल पे पपी दे देना शादी के बाद रोज सुबह तुम हाथों में नोटों की ठपी दे देना शादी के बाद रोज सुबह तुम प्यार से गाल पे पपी दे देना नोटों की ठपी दे देना गाल पे पपी दे देना नोटों की ठपी दे देना कि अरे साहब अपने 40 रुपर तो देखे जाओ ना ओई तुम रुको आम आते हैं साहब जादा देर तो नहीं लगेगी तेरे को भोला ना अपना आते हैं अभी चलो रहा है क्या ब्योडे हैं बोल दिया तो बोल दिया क्या बोला आते हैं है कर दो कर दो कर दो यह बाई यह आप लोगों को दारू पीना है तो शौक से दारू लेकिन मुझे तो छोड़ दो तुझे पकला किसने रहे हैं तुझे बड़ा चाहिए है हां जी कि यह बाई लोगों कि जितना मेरा भाड़ा नहीं तो उसे जादा आप लोगों मुझे दे दी है अब छुट्टा तो मुझे लोटा नहीं बड़ा है कि यह बड़ा है कि यह बड़ा है झाद प्याद एंप। कर दो कर दो शलाम शाप बादूर कितनी बार मना किया तुम्हें बीडी पीने से गलती हो गया शाप अच्छा हुआ तुमने दर्वाजे पर ताला ने लगाया कैसे ताला लगाता शाप हमको मालूमता शाप आप रादा में शाप को छोड़ने को आईगा और अगर किसी दिन मैं तुम्हारी राधा में सब को छोड़ने नहीं आया तो तो भी डरने की बात नहीं शाप रादा में शाप आपके साथ रहता है हम इदर भीकिर रहता है देखां रादा बादू कितने अकलमंदी की बात तर रहा है अच्छ ठीक हैं अब मुझे देर हो र क्या तुम करते हैं कानून को अपने बाप दादा की मिल्कियत समझते हो जो इस तरह आए दिन मार पीट करते फिरते हो अरे कमाल है इंस्पेक्टर साब यह तो वही बात होई कि उल्टा चोर को तवाल को डाटे क्या कहा यानि मैं चोर हूं आप मैं अपने मों से आपकी साथा तारीफ करें इंस् कि इस तरह से मारना चाहिए था कि तुम्हें चाहिए था कि हमारे पास आके कंप्लेन लिखवाते हैं इस वक्त आपको अगर एक थपड़ रसीत कर दूं तो आप जबाब देंगे आपने अफसर के पास जाएंगे कंप्लेन लिखवाने हां बालो तमीज से बात करो अरे इं आप लोग अभी तक सोय नहीं अजय तेरे भाईया को पुलिस पकड़ कर ले गई फिर उन्होंने किसे से जगड़ा कर लिया होगा भावी और भाईया सुद्रेंगे नहीं आप फिकर मत कीजिए मैं भी पुलिसिशन हो आता हूं मैं भी चलू नाए भावी मैं भाईया को ल पताचला भाईया यहां थान में है क्या तुम्हारा भाई कि कौने में तुम्हारा भाई यूण में से कोई नहीं अ हिए मेरे बड़े भाई अरे बल्लू टैक्सिटर्वर है जी है मेरे सगे बड़े भाई है सगे बड़े बड़े शर मानिच यह तुम्हारा च्छोटा भाई पढ़ाई में टॉपर है और तुम गुंडागरदीमें कितनी इश्जत है अजे की कॉलेज में हमेशा मेरी चोटी बेहन अजे की तारीफ करती है सबाख लेना चाहिए तुम्हें और तुम लोग इन्हें भी मेरे जानता हूं मेरे कॉलेज में पढ़ते हैं मैं अपने बड़े भाई की तरफ से आप लोगों से माफी मांगता हूं तुम लोग जा सकते हो अज में तुम्हें की वज़े से छोड़ रहा हूं बल्लू लेकिन अंदा नहीं छोड़ूंगा याद रखना अजे ले जाओ इन्हें तेंक्यू बेरी मज़ सार चलिए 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 है थैंक्यों कि चलिए आई ये आई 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 ये क्या हुआ कुछ नहीं पुलिस वोलों को तो घलत स्यामी रात बहुत हो चुकी है मुझे नीन आ रही है सबेरे काम पर भी तो जाना है ना आखिर बताओ तो सही हुआ क्या है कोई खास बात नहीं थी भावे दरसल भाईया की टैक्सी जिस बुढ़िया से ठकराए थी वो ज जवान थी पैंचट पहने हुए थी एक नहीं चार चार थी गल्तिय से उनने भाईया के किलाव रिपोर्ट लिखवा दी अब आपी बताए भावी भलाए का जमाना ही नहीं रहा एक तो बुढ़िया को बचाया उसे घर तक पहुचाया और उपर से मेरे भाईया के किलाव आपी पोठलिखवा दी क्यों मैं ठीक है रहा हूं मुझे नहीं दारी तुमको देवर भावी को जागना हो जागो मैं सुने जा रहा हुआ है कभी कभी नहीं सुदर सकते हाँ सार आज आप कौन सा पार्ट पढ़ाओगे बच्चो आज हम आपको नारी के अंगों के बारे में पढ़ाएंगे हम चाहते कि आज के इस पार्ट को आप अच्छी तरह से याद कर लें हाँ तो यह हैं जुल्फे शायर इनकी तुलना घटाओं से भी करते हैं वैसे यह उंगलिया भैबने के लिकाम आती है यह हैं गाल लाल टमाटर जैसे मगर यह खाने के लिए नहीं है पपी लेने के काम आते हैं इन्हें होंट के याने के लिप्स यह वो जगह है जहां आशेक अपनी महब्बत की मोहर लगाता है मगर सर मुझे कोई मोहर लगानी नहीं देता अवै चुप शकल कभी देखा है आईने में और हां इसे कहते हैं कमार हां यह हमें बायॉलेजी का वो चैप्टर सिखा रहे हैं, जो शायद आपको भी ठीक तर ऐसे पता नहीं है। शेट अप! मेडम, वो मैंने कुछ नहीं है। शेट अप! मुझे पता चला कि कॉलेज में किसी ने अजय को मारा, तो मैं अस्पताल गया। कैसे हुआ यह सब? मैं पूछता हूँ किसने मारा मुन्ना को? बाया! बता किसने मारा मुन्ना को! बताओ! मैं कहता हूँ बताओ तुम! रादा, बोलो कौन थो वो! विक्की बंडारी! विक्की बंडारी! अरे, यह तो अजय का भाई है! अरे, फिर तो विक्की आज गया कामते! यह! को मैं आज की कान है? यह सब क्या है? कोई है आप? एक! मैं पूस्ताओ क्लासमें विक्की कान है? बोल! मैं हू विक्की! बोल कि अबादे बोल कि अबादे बोल कि अबादे झाल झाल मांग मांग भाइया मैंने कहा माफी मांग हरामजादे सारी ऐसे नहीं है और उच्छे माफ कर दो अच्छे बाइया जाने दिशे इसे आप जानते मुझे ये एक मुन्ना तू अपना लेक्चर अपने पास रहा इसने तुझे मारा है मेरी बहु को हाथ लगाया है इतनी आसानी से नहीं छोड़ूगा इसे लेकिन ये माफी मांग चुका है जाने दीजे इसे ऐसे नहीं अभी तो इसे राधा से भी माफी मांगने पड़ेगी ये राधा मेरी बहु भी है और मेरी बेटी भी तुने इसे हाथ लगाया जो इसे माफी मांग तुम चुप रोह बहु मांगने मांग मुझे माफ कर दो रहा था आज के बाद इन दुनों के तरफ आँक उठाकर भी देखा न तो जिन्दा जमीन में गाड़ दूना समझा चल भागे आज भाग आपको ऐसा नहीं करना चाहे था भईया मार तो मैं भी सकता था चकड़ी से दुश्मनी कम नहीं होती चकड़ी से दुश्मनी बढ़ती है को कि अधानली तैक्सी ट्राइवर की इतनी हिम्मत के उसने मेरे बेटे को मारा गोली क्यू नहीं अधी ह्रशादे को माग मारे मैंने अपने बेटे को इसलिए यह जोड़ा था कि तुम यहां हो तो मेरे बेटे को कुछ नहीं होगा आप फिकर मत करो साहिब देखाए माजी पुराने दुष्मनी आए अब उसकी दुष्मनी मुझसे हो गई है मुझसे मैं उसे दुष्मनी के सारे तर तरीके सिख़ाओंगा मेरे बेटे के जिस्वन को उसने जखम दिये हैं मैं उसे ऐसा जखम दूँगा जो नासूर बन जाएगा तारी जिंदकी तडपता रहेगा मौत की दुआएं मांगेगा लेकिन ना उसे मौत मिलेगी ना सिंदकी पुरे चक्छा सो विश्वेनो देवा आवसागा मन्निहो तद्रं करने भिहिस्रुन यामो देवा तद्रं पशे माठ्य भिर्यज प्राहा इस्थरै रंगै शादी संपन्ध हुई अब आप लोग आशिर्वात प्रात करें ने ढुले करें आएकि मेंáchए जाएकि में अचाँ से हैं अचा है कि यहाँ दो तो पर दोड़ नहीं है जब तक बहु है अपने शकल नहीं दिखाएगे मैं तो यहां से नहीं जाने वाला पहले उसकी शेकल उसका पती देखेगा आपने जाइए चाकर भेजिए ना जेगो मैं दुल्हन की शकल देखे बागार यहां से नहीं जाओंगा बलू भाई कौन अब है अरे बलू भाई जल्दी आओ जाइए जाकर देखे क्यों बुला रहे हैं ओफ अब बलू भाई बलू भाई क्या हुआ बलू भाई विकी बंडारी के आदमी आए उन्होंने आपके टेक्सी में आग लगा दी ठीक मैं भी देखता हूं तुम यह बात आजय को मत बताना लेकिन नजय को तुम पता चल चुका है वो अधरी किया है something क्यो करें आजय करें आजय किया था un दो अज़्ट नइव अज़्ट अजय मुणन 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 बाडे बयू बड़े बभयों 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 उन्होंने मेरे अजय को मा ढाला शादी की खुशी को पल भर में मात ममतल ढाला मैं पागल होकर विकी भंडारी के घर पहुच गया राम राम भंडारी साहिब वाग्या मंजे वाग्मारे बोलतो कुछ करा भंडारी साहिब, कुछ करा पुलिस मुझे और विकी को ढूंड रही है मर्डर का मामला है साहिब कुछ नहीं होगा वाग्मारे तुम मेरी पहुच से वाकिफ नहीं हो मेरे होदेवे तुम दोनों का कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता साही, आपकी पहचान तो मुंबई में है ये पूना है और पूना की पुलीस को चुना लगाना इतना असान नहीं है सब को इमांदारी की बीमारी लगी हुई है दालत हर बीमारी का इलाज जानती है वागमारे हालेकन इस्तुत विकी का पूना में रहना ठीक नहीं है उसे बोलो ये फारण मुंबई आजाए फरगेट मी नोट साहिब वाग्या मंजे वागमारे वाग्या मंजे वागमारे काई जाला पंडारी साब ने फौरण पूना से मुंबई बुलाया है अब तुम लोग पूना से बंबई नहीं बलकि दुनिया से चले जाओगे दुनिया से तु तू जाएगा हराम साथे अब भाइके पास, आर साले को तेरितो अब तुर पास, आर से पास, आर से तू झाले को मेरे गुनाहों के सजा मेरे भाई को भुगतनी पड़ी उसकी पत्नी राधा को भुगतनी पड़ी वो अब ये अपनी सुहाग राद भे नहीं मना पाई थी कि उसे विद्वा हो जाना पड़ा अज भी मैं उसकी सुनी मांग को देखता हूं तो अपने आपको बहुत गुन्हागार महसूस करता हूं बहुत गुन्हागार बलू भाई तुम्हारे साथ वाके बहुत बुरा हुआ शायद अल्ला को यही मनजूद था उसके आगे हम सब इंसान बेबस है अच्छा बलू भाई ये बता राद और भावी कहा है मैं उन्हें स्टेशन स्टेशन पर वेटिंग रूप में छोड़ गया हूं बलू भाई आज तो तुमने अपने दोस रहमत भाई को पराय कर दिया मेरे रहते हूँ वो वो दोरों रेल्वे स्टेशन पर अब यूठो और इसी वक्त उनको यहां पर लिख रहा हूँ वो तो ठीक है रहमत भाई बगर पहले उनके रहने वगर के अंजाम हो जाता तो बलू भाई तुमारे रहने का बंदू बस हो जाएगा और काम कपी है पूना में तुम अपनी टेक्सी चलाते थे यहां पर रहमत भाई के चला होने आपन पर यांजन डैना मत बद रहते हैत да रहने तो जल्दी करो पेटी बंद करने का, जास्ती टाइम नहीं है चलो चलो ज्लदी चलो अरे चलो चलो ऐख़्िलना खडक रो जल्दी करो। टाइम नीय चलो अरे ये क्या नाटक हो रहा है। तू रैमात दाये का नया ड्रेवर है ना। हां तो मूध क्या देखते हैं तरन के पैसे डाल है देखा छह टंगकी को क्यों बैद बुठकू का है डालूं पैसे हमरे खुन पसीने के कमाई है बुठकू अब यह तेरे को रेमित ऑसने ने क्या चल जली पैसे डाल नहीं तो ना खून रेगा ना पसीना बापू बापू वो रहमत धाय का नया ड्राइगर जो बस्ती में नया आए है वो हपते देने से मना कर रहा है और अपने आद्बियों को मार रहा है कर दो बापू रहा है इसका नाम बाबू शक्ल बिलकुल अजैसे मिलती इसलिए हमने इस पे हाथ में उठाया लेकिन हमारा आजए एक नंबर का शरीफ और ये एक नंबर का गुंड़ा यह जू स्कीम का नक्षा मंबई का सबसे महंगा इलाका आज जूहू की हर जमीन का टुकड़ा सोना उगल रहा है हमें एक ऐसी जमीन की तलाश है जो हमारे लिए सोना उगलें यह जो प्लॉट देख रहे हो ना यह प्लॉट आज इस प्लॉट की निलामी है अगर यह प्लॉट हमें मिल जाए तो हम इस पर शॉपिंग कांप्लेक्स बना कर करोड़ और रुपया कमा सकते हैं तो इसमें दि मुनिस्पुल कॉर्पेटर के साथ जो मीटिंग थी उसे आज कैंसल करवाद के देखो मैता कल्यान वाली साइट पर इंस्पेक्शन के लिए मिस्टर मलोत्र को भीज़ देगा यह सर मैं जुभू वाले प्लॉट के आॉक्शन में जा रहा हूं कोई खास बात हो तो मुझे बह कर सकता है कैसे हो बंडा रिसेट आओ आओ बाबू हम तुम्हें याद कर रहे थे और अपन शैतान के तरह आ गया हुआ है कर दो दम ऐने नहीं बेटे यह तो हमारा शेर है बाबू हमारे धंते में जब भी कोई रुकावट आती है न रुकावट यही दूर करता है और बाबु यह मेरा बेटा विकी और यह है चमचा क्या अब उनको तेरे फैमिली का जनम गुंडली नहीं चाहिए काम के बात कर अब आज जुहू में एक प्लाट के निलामी है ठीक है निलाम है वो बता अख्खा रामेंड सुनाने की जरूत नहीं सूरज प्रकाश के उस निला में वभाग ले रहा है मैं चाहता हूं कि वो इस निला में वभाग ना ले नहीं लेगा और कुर्च कुछ नहीं कीमत बॉल पाश लाग ठीक है काम हो जाएगा एडवांस यहलो दो लाग लेकन यह प्लाट सूरज प्रकाश को नहीं मिलना चाहिए नहीं मिलेगा क्या हाल है सूरिया प्रकास सेट यह यह रिबालवर ब्लबक मगर यह आवाज twomin क्योंकि आवाज मुचे पसंद है न मेरे रिप्रब को है ध्यान से सुनों जो मैं कहे रहा हूं aपनी ट्राहवर का वाद मत देना क क्योंकि आज तुम्हें अपनी मेरे साथ चलना होगा लेकिन दुम चाहते क्या हो सुनाए तुम्हारा वक्त बहुत कीमती है तुम्हारे कीमती वक्त से कुछ टाइम चुराना चाहता हूं और हां दोस बनके चलना है समझे यह समझाना पड़ेगा यह विना बात स्क्षिसन स्क्राव हुआ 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 देखो तुन जो भी हो अच्छा नहीं कर ले अच्छा बुरा अपन कुछ नहीं जानता है अपन तो सिर्फ इतना जानता कि जिस काम के लिए आप उनको पैसा मिलता है वही काम अच्छा है देखो इस वक्त मेरा निलामी में पहुंचना बहुत जरूरी है इस वक्त तुम्हारा आप उनके साथ आना बहुत जरूरी है तुम्हें मुझे रोकने के लिए जितने पैसे मिले हैं मैं तुम्हें दुखना कि अब देखो आई होता है साथ कर रहा है इसके कहने का मतलब यह है कि मैं फिर कहीं जगड़ा किया है ना यह आप क्यों ऐसा करते हैं पहला ही ग्रहा कैसा मिला जिसे फ्री में छोड़ना पड़ा है यह क्या है गर्भया आप warto शुरा शुक झार आप नहीं जानते यह शर्राब ऑससें मैं हुए हरोज हम सब इसघर में जाय नहीं शराब पीएगी सब्धर कर दो अब एप मिसा पीटै पहले अडली को एड़ी को क्या पकवास है एक सो गया-क्याइं मुझे अपने भाई वो अब इस दुनिया में नहीं रहा भईया अब वो इस दुनिया में नहीं तो क्या हुआ हमें अभी इस दुनिया से भगाना चाहता है क्या साल खुद भी मरेगा और उपन को भी मरवाएगा काड़ी ठीक से चला चल दल दे आओ सेट आज अपन तुझे माड़ आलंड का कीला दिखा कर लाता है अलसा मोगा फिर नहीं मिलेगा अरे चल अर भाईया मैं जाओं तु अपन का इधर इंतिसार कर अपन सेट को कीला दिखा कर आपी आता है चल यार इस खुशूरत प्लाटी बोली तीस करोड से शुरू होगी तो लगाईये बोली 25 करोड 25 करोड 25 करोड एक 40 करोड 40 करोड 40 करोड 40 करोड एक 40 करोड दो 50 करोड 50 करोड 50 करोड 50 करोड दो 50 करोड दो 50 करोड दो 50 करोड उटी बहुत जड़ास्ता है ने शौर्ट कड़ है इंकल जा फड़ा पड़ लेकिन विड़ा है देख सेड तेरे को इदर लाना आप उनका काम था सम्झा वापस ले जाना आप उनका काम नहीं कि चला लेकिन साब वो उनका च पैदल चलने का मोड़ है तुम चला हुआ चला हुआ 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 कित्न वह है तर रहने दो भई कह रहने तो हिव् himself 109 अपने काम भुकट में करता है मुंबई की भाषचा में भाई का मतलब दादा होता है या बाप इससे मुझे कोई मतलब नहीं लेकिन मेरी नज़रों में भाई का मतलब सिर्फ भाई होता है खेर तुम इसे नहीं समझेगे ए आप उनके समझाने का भी नहीं किया चल यह ले पैसे बाबू और अजय तुन्हें हम शकर बाहरे प्रभू तेरी लीला आप चिंता मत कीजिए सुरी प्रकाश्जी बस एक बार वो टैक्सी ड्राइवर बाबू को पहचान ले फिर मैं बाबू की वो हालत करूँगा कि वो जिंदकी भार आपकी तरफ आंक उठाकर भी नहीं देखेगा यही मैं चाहता हूं इंस्पेक्टर वरना वो फिर ऐसा करेगा मैं आपकी बास समझता हूं यकीन रखियो उसे सजा जुरूर मिलेगी थैंक यू इंस्पेक्टर साब यही है वो टैक्सी डैवर अब यही है हाँ यही है टैक्सी एमेज 043271 कल तुमी चला रहे थे जी इन्हें पहचानते हो जिहां जिहां कल यह मेरी टैक्सी में मडा इलेंड गहते एक आदमी के साथ गुड तो जो आदमी कल इनके साथ था उसे तुम पहचान लोगे शायद देखकर पहचान सकता हूं ठीक है आओ मेरे साथ जाए जाए यही को आतनी है नहीं है यह आदमी नहीं है साथ तब जूट बोलते हो यह यह वादमी है मैं क्यों जुट बोलूँगा साहब यह वो आदमी नहीं है तो सबस्दिया कैसे दो तुम तुमने अच्छी तरह से पहरें से बहुत अच्छी तरह से पहचानता हूं यह वो आदमी नहीं है और रहेज़ जासा सपीरह अधर ना कना है इस्पेक्टर यही है वो आपमी हो सकता है मगर जबरदस्ति हम उस ड्राइवर से हाथों ही कर सकते हूं अगर जांग साब आज तो तुम बच गए हैं माबू हर मुझरिम खुद को बहुत चालाग समझता हैं मगर एक बात याद रखना माना कि जुर्म के जूतों की आवाज नहीं होती है मगर कभी कभी उन जूतों के निशान जमीन पर रह जाते हैं और वो दिन उस मुझरिम का आखरी दिन होता है हाँ मैं आपसे बादा करता हूं साब आपकी नसियत हमेशे याद रखेगा कभी आप उनके जूते के निशान ना ही छोड़ेगा चलो साब सलाम वेल दन बाबू वेल दन आए तुमने तद कमाल कर दिया भाई तुम्हारी बदलत 75 करोड का प्लाट हमें 50 करोड में मिला है बहुत खुश है हम, बहुत खुश, देखा, मैंने कहा थाना कि बाबू बहुत काम की चीज़ है, हर नामुम्किन काम को मुम्किन कर देना बाबू के बाए हाथ का खेल है, बाबू तुम देखना, इस प्लाट के जरीए हम करोनो कमाएंगे, करोनो सेड तुम उस प्लाट से क्या कमाते हो क्या नए या अप उनका है रिक नए तुमने काम बताया अब उनने किया अब माल निकालो अरे भाई माल तो मिल जाएगा बाबू माल कहां जाएगा भंडारी अपनी जबान का बहुत पक्का है हाँ ये लो चको बहुत महेंगी शराब है सेड तु जानता है अपने किसी के साथ नहीं पीता है शेर के माफिक अकेला गुमता है अकेला काम करता है अकेला पीता है टाइ तुके भाई, जैसी तुम्हारी मर्जी है, जिस बाद से तुम खुश, उसी में हम खुश, जिलागे। देखा रतन, नाक कटवादीर रहमत भाई की, अरे मैं इदर वकवास किये जा रहा हूँ, और एक तु है कि गाड़ी पे कपड़ा मारे जा रहा है, और मैं तुछ से पूझू, कि तु बाबू से ढड़ता क्यों है, और करना क्या था, और एक ठोटा सा कामी तो करना था, और स कर लेती, चाटा साला दो चाट साल कर लिए अंदर, अरे कम से कम, कम से कम हले वाले वाले, चैन की सांस तो ले लगते है, इतना अच्छा मोका निकाल दिया हाथ से, अरे अकर मैं तेरी जगा होता ना, आखे बंद करके हाम बोल देता, अरे क्या मैं ड़ता हूँ बाबू से किया मैं चैन कि पाई, अरี้. अरे बाबू से कऊने तर्व के घंड़ की चीज है अरे जैन अरे था पए्टा अरे तुमारे ओवा भिनलमाना हुरा हुरा हिरा हुरा हिर अरे अड़ हुआ हूँ तु ने इसको पहचाना नहीं जास्ती का मस्काने क्या तु जानता है अपने किसी का चायवाय नहीं पीता और तुम अच्छा हुआ तुने अपने का पूलिस सिशे में नहीं पहचाना अगर पहचान भी लेता ना कोई खास फरक नहीं पड़ता दो चार साल अंदर गुम के चले आता लेकिन जिस दिन भी भाद निकलता तेरी वहाल एक यह तरी खलत फैमी है मैंने तुझे क्यों बचाये तू नहीं समझेगा मैं तेरे बड़े भाई जैसा हो भाबी इसलिए कहता हूं क्यों करता है सब यह गुंडा गर्दी का गुरक धंदा बंद कर दे मेरी मान छोड़ दे सब भाशन नाए पॉलिटिशन के माफिक प्रचन सुनेगा समझा या फिर समझाओं नो समझाने की को जुरूरत निया समझ गये मिया समझ गए कि अधिया तो मुझे प्यासर क्यों बात कर रहे थे अरे वो साला ठेरा गुंडा मवाली रहमत भाई हर इंसान के सीने में दिल होता है जो से अच्छे और बुरे का असास कर रहता है बाबु अपना दिल का बुरा नहीं है उसे प्यार और अपनापन मिले तो जरूर सुदर अपना तुमने बमाई को सुदाने का ठेका ले रखा है बढ़ाया सुदाने वाला हमा तुम टैक्सी ड्राइवर हो टैक्सी ही चलाओ यह सोचल वरकिंग छोड़ दो रहा है भासन देरो पान-पान कर लिया है चल खाले तो मेरा क्या है तारे बंडे माली उमारे इलाके में अरे शाम को आगा मेरा क्पा आँ बोल सेट किसको खलास करने का है बाबू बाबू को वो धारावी वाला हाँ वही धारावी वाला वो साला बहुत टेंजरेस आद्मी है एक लाग है सेट अपन को तो तू दो लाग तू हमको मरवाएगा सेट तीन लाग तीन लाग अरे इसमें तो हाद भी नहीं उठेगा यह रहा एक लाग और चार लाग अरे इसमें तो मैं अपने बाब को भी मार देगा सेट समझ ले तेरा काम हो गया बेजू यस बस तेक इसक बाब कहा है अजय को अजय को अजय को डोक्टर साहब कैसा है मेरा भाई भी रजगो ऑप्रेशन काम्याब रहा मगर उसकी हालत अच्छी नहीं अधन से काफी खून बैच चुका है अगर खून का बंदोबास जल्दी नहीं हुआ तो उसकी जान को खत्रा हो सकता है तो आप मेरा खून ले लीजी डोक्ट साहब मेरे खून की एक एक बून नी चोड़ लीजी लेकिन मेरे भाई को किसी भी किमिल को वचा लेजी डोक्ट साहब वचा लेजी उसे आई होप तुम्हारा बलड ग्रूप ज से मेरे खका जड़र बेख करी हता है आप मेरे खिरूप जएगा जिसे आई है हुआ है घबराने की जरूरत नहीं, अब ये खत्रे से बाहर है, सुबह तक होश आ जाएगा आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्साँ, मैं आपका इसान कभी नहीं भूलूँगा अब तुम घर जा कर आराम करो, लेकिन डॉक्साँ इसकी चिंता मत करो, तुम बहुत ठक गए हो, तुम्हें आराम की सक्त जरूरत है, और फिर तुमने खून भी तो दिया है, जाओ, पेशन्ट को कमरे में ले जाओ अबे और राजू, कहां मर गया अबे तू बाबु ये ले, अबे ये क्या है, दूद है किसके लिए लाया है, तुम्हें लिए, मेरे लिए, आवे साले पागल दो नहीं हो गया, तु जानता है, अपन दूद नहीं पीता, जाब बोतल लिया जा, डॉक्टर ने मना किया है, अब दोचा दिन तक शराब नहीं दूद ती हो, आवे शाणे, दूद के बच्चे, एक जल्दी ला, जल्दी ला, तुझे पता नहीं कि असी हालत में दारू सहर है, चलो दूद पी लो, अबे ओ, तुने अपन का जान बचाया, इसलिए अपन तेरा इज़ित करता है, क्या, चल बोतल ला, तु मेरी इज़त करता है न, तो चल, इसी बात पर दूद पी ले, तूद, पता नहीं सुबह सुबह कहां से आ गया, एई, जादा बात नहीं, दूद पी लो, तेरे भले के लिए बोल रहा हूं, चल पीलो, पीना, गुड़ बोई, पीलो, यह हुई न, बात, शाबाश मुन्ना, एई, आप उनका मुन्ना होना नहीं बोलने का, क्यों उसमें क्या बुराई है, तु मेरे छोटे भाई जैसा ही है न, बाकवास ना है, यह, तु क्या मुझ देख रहा है, चल फोट, क्या पाप, भलाए का जमाना ही नहीं रहा, बेज जा रहा हूं, और हाँ, उस राज जिन लोग ने मुझ पे अमला किया था, उनमें से किसी को पैचानते हो क्या, देख मुन्ना, जो हो गया उसे भूल जाना ही अच्छा है, नए, अब उन कभी नहीं बोल सकता, कभी नहीं, देख मेरे भाई, इस खून खराबे और मारे पीट में कुछ नहीं रखा, इस गान्त हमेशा बुरा होता है, कभी कभी इनसान को अपने ही गुना की इतनी बड़ी खीमत चुकानी पड़ती है, कि तमाम उम्र उसके ही आसूं में टूप जाती है, अबे ओ, लगता है तो पॉलिटीशन है, है, बार बार भाशन जो देते रहता है, कभी भाई बुलाता है, कभी मुन्ना बुलाता है, सा कभी मुध को चुटोन जेगा देश्ची दारू पीने वाला अंग्रेजी दारू पीने लग्या है। और नशे में कोई भी किसी को मार सकता है। क्यों टोने। कैसी बाद कर रहे तू। गलत तो नाइका। तूने भी तो आप उनका नशे में मारा था। क्यों तूने रहे प्ला है। क्या उनका अंग्रेजी धिर्वें क्यों आप रहे थे ऊए क्यों प्रूना रहे रहे वाला आप बहुर हाथ आपने, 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 प्छूे धाव और, वॉट वॉट? वाबू नए नए बाबू नए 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 सुनाय शराब पेट्रोल के माफिक काम करता है आज आज माता हूं कि पेट्रोल जल्दी आग पकड़ता है या शराब नए बाबू नए बाबू नए नए बाबू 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 नए बता है मुझे मानने के लिए तुझे ने पैसे दिये दिस ने अई नए बाबू नग SHARTA हुआ वाबू बता नए प्रकात q. Chant बाफू? तुम्यान? आए बाफू नहीं, आए बाफू? सुरजबकाष, जतने टुकड़ें नहीं? तुकड़े इसके हुए न, उतने ही टुकड़े मैं तेरे जिसम के कर दूँगा, और हर टुकड़ा तेरा उन कुट्तों को खिला दूगा, जो तुमने मुझे मानने के लिए बेचे दे हैं। मुझसे गल्ती हुगई बाफू, मुझे माफ कर दो। माफी, यह लवज बाबू के डिक्षनरी में है ही नहीं। कल्ती तुने किये, सजा भी तुझे भुगद में पारेगी। नहीं! नहीं, बाबू, नहीं। बहुत बिल्डिंगें बनाई है न तुने? नहीं, बाबू. मगर आज तेरी जिन्दगी के बिल्डिंग अपन किराएगा नहीं नहीं मेले बापा को मत मालो इन्हें मत मारो भाया इस पासूम मत तरस्काओ इसके सर से बाप नसाया बच्छी लो छोड़ दो इन्हें शुक्वाय नहीं चाता के तेरे बेवी विद्वा हो जाए और तेरे बच्छी या देम कराएगा आता हुआंड़ और ओॉल PR तेरेे कर देमें तरस्का पादा के विद्वाद के अैका आता मैलो जो पार फार फिरे के ड्रहद के बाह एंचरम के विल्द..? कि दो लाग आप उन पर हमला करने का जुर्माना याद राख अगली बार गल्ती की तो जुर्माने में रुपए नहीं कि तेरी चान लेकर जाऊंगा समझा कौन है भाई कौन है अच्छे मुझे नहीं आ रही है तुमको देवर भावी को जागना हो जागो मैं सुने जा रहा हूँ भाईया कभी नहीं सुदर सकते हैं यह मेरी बीबी शांती है और यह बाबू अपना मुन्ना बैठना अपन यहां बैठने नहीं आया तुम्हारा आइसान चुकाने आया हो कैसा आइसान तुमने अपनका जान बचाया अपनको खुन दिया यह रही उसकी कीमत दो लाक रुपे अहसान खतम और हाँ आज के बाद अपनको मुन्ना मुन्ना मत बुलाना समझा तुम उस खुन की कीमत चुकाना चाहते है जो मैंने तुम्हें दिया तुम उस अहसान की कीमत चुकाना चाहते हो जो उने तुम्हारे जान बचा कर तुम पर किया कि अचे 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 नहीं हो सकता कि अचे नहीं हो सकता मेरे साथ मैं बतातक हैंगे मैं तुम्हे आपना खुण क्यो दिया था तुम्हारी जान क्यो भचाही तए आओ मेरे साथ धेख धिर् धेख झाल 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 मेरा छोटा भाई मेरा मुन्ना जिसे वक्त के बेरहम हातों ने मुझसे चीन दिया जानते हो क्यों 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 कि मैं भी तुम्हारी तरह हमेशा लोगों से मार पीट किया करता था और मेरा छोटा भाई मुन्ना मुझे हमेशा मना करता था कि भाईया मात करो यह सब मार पीट कान्थ हमेशा बुरा होता है लेकिन मेरी समझ में बात नहीं थी और जब तक समझ में आई तब तो बहुत देर हो चुई थी मेरा सब कुछ बर्बाद हो चुका था मेरी गलतिया मेरे भाई को निगल गई और वो वो मुझे हमेशा हमेशा के लिए छोड़ गया गाधा को देखा तुमने कौन है वो मेरा आजय की बीवी ऐसी बननसीब बीवी जो सुहागन होते ही विद्वा होगी वो तो सुहाग रात भी मनाना जखी को उसके पहले उसके हाथों के चूड़िया तूड़ गई उसके हाथों की महंदी का रंग भी अभी नहीं उत्रा था कि उससे सफेज साड़ी पहलाती गई मभी को बाइव के से कुन्डे मवाली ने अधिकी पराबरी करें कि को यह कुंदवानियों का मिरा जमीनासमान का फर्क दोनों में पर कि एसे आत्मी से होब अजई के बराबरी करके इसका ताफमान कर रहे है है मेरे प्यार का पान कर अजय का अजय का आ करे है क्ये अजय के आत्मा को किना तुक भाझ आख न जाओगा वहे है हुग कि अहां कि यू समझो बेटी तुवारे हाथों की चाय पीने के लालत में यहां पर आता हूं कैसी बाते करें आपी का घर है रोज आईये क्या करूं बेटी इस दुम्या के अंदर मैं बिलकुल अकेला हूं जब से बल्लू यहां पर आया है न मुझे ऐसा लगता है कि मेरा क्या बात कर रहें रह्मत भाई यह तो आपका प्यार है जो आप ऐसा समझते हैं दर असल मैं आपने आपको बड़ा ही खुशकसमत समझता हूं जो आपकी सर परस्ती मिली बहुत नदर नहीं आरी मंदिर गई है आते ही होगी हाँ पिटने मैं चाय कर शाटक राधा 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 आपके कोलो राधा सुनिये ज़र जल्बी से डॉक्टर को बुलाई डॉक्टर को बुलाने की ज़रूर नहीं कुछ गुंडे उसे जबर्दसी उठा ली जा रहे थे दैश्या से बेहौश हो गई कौन थे वो लोग मैं उन हराम जाद रुक्विकी भंडारे विकी भंडारी तुम जानते हो से मैं उसे कैसे भूल सकता हूं आज अगर राधा विद्वा हुई है तो सिर्फ विकी भंडारी की वजह से मैं उसे नहीं छोड़ोगा आप ऐसा कुछ नहीं करेगे मैं आपके हाथ जोड़ती हूं पहले इस जगड़े के बहुत बड़ी खीमत चुका चुके है ठीक है कानून से सजा तो दिलबा सकते हैं तुम नहीं जानते हैं भंडारी कितना ताकतवर है वो ऐसा तूफान है जिसके सामने तुमारी हैसियत एक तिनके से ज़्यादा नहीं है फानूस बनकर जिसकी हिफादत खोदा करे वो शमा क्या बुझेगी जिसे रोशन खुदा करे अमा मिया खुदा अगर छोटे से तिनके की हिफादत करने का फैस्ट ना कर ले तो बड़े से बड़ा तुफान भी उसको हिला नहीं सकता बलो तू चल मेरे साथ पुली गारत सबकुत कुछा बेचना पड़ है उस नामा कुल को तुम्हें अंदर करा कही रहूंगा कांटा तलवार से नहीं निकाला जाते रहमत भाई कांटा कांटे से निकलता है आप फिकर मत कीजिए मैरे उपर जोड़ दीजिए मैं भंडारी को समान लोंगा हम अगो दीजिए मिरे बेटे को मारा है अए मने आज तक तक उसे डाटा नहीं तूने और से मारा वह बी एक लांड्या के लिए घा चकर ए तडिरा उससे क्या लग्तिया वो तेरी कुछ नहीं तो फिर तुने उसके लिए मेरे बेटे से चखड़ा क्यों किया मल्लू से क्या रिष्चेदारी है तेरी मैं खुद नहीं जानता तो फिर ऐसी क्या बात थी तू बीच में पढ़ा क्यों मैं सच मुझ नहीं जानता जब विकी उसे उठा कर ले जा रहा था वो चीक हुए थी उसकी चीके सुनकर मैं मजबूर हो गया मुझे खुद पर काबू नहीं रही है मुझे उसपर दया आ गई दया यह में कह सुना अब आपो तेरे दिल अद čा देरी बातों से इंसानियत की बू आ लिगल रहा है तो, ये मद्भूल कि ये सारा शेर तेरे आगे सर इसलिए जुकाता है, क्योंकि तेरे अंतर इंसानियत नहीं है, तया नहीं है तेरे सीने में। अज़ के बाद इस मामले में नहीं पढ़ना, और सुन, अपने आख और अपने कान बंद रखना, ना तुम्हें उस लड़की की चीख सुनाई देगी, और ना तुम्हें उसकी इस्सत लुटती दिखाई देगी, और ना dáम तुम्हें बलू की बरिबादी दिखाई तो बलू, अब मैं देखता हूँ के तुझे इस शहर में मेरे कहर से कान पच गछुआ है? मैं उन खुंडों से बिल्कुल नहीं डरता और नहीं मुझे अपनी जान के फिकर है रहमत भाई लेकिन हाँ कभी कभी अपने परिवार के बारे में सोचकर जरूर परिशान हो जाता हूं कि अगर मुझे कुछ हो गया तो इनका क्या होगा इन्हें कौन साहरा देर तुम खबर मैं तुम से बहुत जरूरी बात करना चाहता हूं बोलो बाबू मेरे बात मानोगे तुम कहके तुम देखो मेरे भाई तुम यह शहर छोड़ दो अपने परिवार को लेकर कहीं और चले जाओ यह तुम क्या कह रहो बाबू ठेक कह रहा हूं तुम बंडारी से वाकिप नहीं हो वो कुछ भी कर सकता है बाबू तुम चाहते हो कि उसके घौशे मूची पागर कही और चला जाए अमा अगर इसकी मौत आई है तो कोई ने बचा सकता और अगर नहीं आई है तो एक भंड अगरारी भी इसे नहीं मार सकते उफो तुम लोग समझ से क्यों नहीं हो वह बहुत खातानाक अदमी है उसे काफी गुंड्य पाल रखें तुम्हें हम लोगों के लिए क्यों फिकर हो रही है इसलिए कि बल्लू ने एक दिन मेरी जान बचाएं थी कि वह हैसान तो तुमनें चुका दिये बाबु राथा को बचा कर भावी आप ही ने समझाई है सुनिये बाबु ठीक कह रहा है और जब पूना छोड़ दिया तो बंबई क्यों नहीं छोड़ सकते नहीं शांती जिंदगी से डर के भागना मैंने सीखाई नहीं है इस्जत स मर जाओंगा लेकिन डर के भागूंगा नहीं सोogenous हैं तुमने मेरे बारे में इतना सोचे बाबु यही मेरे लिए बहुत है य कभी नहीं जाओंगा कहीं नहीं तो भाड में जाओ पुझे समझाना था तो मैं रे समझा दिया तुम्हें जाना यह नहीं यह तुम्हारी मरसी तुम लगते हैं क्या हो मेरे मरो यह जियो थे उप्रमाइन का है कि अफ्रश वाली जमीन तो हमने जोर दो परस्ती करके खाली करवा लिए लेकिन उस पर आप क्या काम शीरू करवा रहे हैं वहां पर दस दस मंजिल की दस बिल्लिंगे बना के पेश्ट लेकिन अंकल हमारे पास तो वहां पर सिर्फ पांच मंजिला इमा जारत हम कैसे खड़ी कर सकते हैं देखो हमें सिर्फ अपना फाइदा देखना है हम बिल्डिंग बना के पेज देंगे उसके बाद में बीमसी ऊपर की पाच मंजिल गिराए या रखे हमें क्या लेना है यह राइड अंगल अंगल बाबू पर आपकी सलागा कोई असर नहीं प होता जारिया है ठीक क्या दियो तू आल तू शेर अगर खतर्नाक हो जाए तो उसे पालते नहीं पुली बारते थे मुझ क्या देख रहा है देख रहा हूं मेरा उस्ताद कितना अच्छा आदमी है उस्ताद एक बात कहूं मुझ कटवा कर तुम्हों स्मार्ट लग रहे हो अच्छा अब तुम शादी कर लो है अपना पास रेकर्ड इतना खराब है कि उससे साफ करते करते अप उन बूड़ा हो जाएगा उस्ताद जब से तुम सुधरा है बात भी अच्छे करने लगे हो वैसे राधा बाभी कैसी है चुब्ब बाभी कैसे होई लो कमाल है तुम भाई आओ तो भाभी नहीं होगी ए दूंगा तो सिदा हो जाएगा इसका मतलब गड़वड है कैसी गड़वड तुम्हें प्यार की बिमारी हो गई है तेरी तो तो धम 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 चिन चिन चूँ, मैं हूँ लोहाचुमक तू। क्या सिमत ना、 क्या जिजत ना、 साइस हापके य२े बैटना भज रख़ाकर लेवंत्व धंधमा धम धम जिन चिन चूँ धंधमा धम जिन चिन चूँ तू लोहाँ मैं चुमक दा बलुबाई बलुबाई बाबु के चेहरे किसे ने अशिट फेक दिया बाबु का चेहरा उली अशा जल गया है कि कि है है कि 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 95% बर्ण्स अच्सेशब पस्पॉर्माशिन सिजर अच्सेशब पस्पॉर्माशिन in Bayo पुझीए और झौड़ आफ दो थेंग गड़ दॉक्त ब्लाव अभी बाभू कैसा है बगवान ने बाबू की जान तो बचा दी लेकिन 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 क्या डॉक्टर साँ उनका चेहरा इतना ज्यादा जल चुका है कि वो अपनी शक्ल शीशे में नहीं देख पाएंगे इस्क्यूज़ी मैं लिया थो बच गहीं लेकिन यह नी भूलना चाहिए कि बाबू की जान भंडारी ने लेने के कोशिश किये अगर भंडारी को पता चल जाएगा कि बाबू जिन्दा है वो तो उसको दोबारा मानने की कोशिश करेगा ना हां एक बाबु ठीक हो जाए उसे मैं लेकर बहुत दूर चला जाओंगा मैं अपने भाई को खो जुगा हूँ अब मैं बाबु को किसी क्लीमत पनीक होना चाहता है सॉरी हां तो मैं यह कह रहा था कि आजकल कॉस्मेटिक सज्ज्री एक ऐसी चीज आगे है कि किसी भी आभी को पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है इसका मतलब बाबु पहले जैसा दिखने लगेगा हां क्यों नहीं लेकिन लेकिन क्या उसका खर्च बीस लाख रुबे होगा बीस लाख इतना पैसा अब कहां से लाएं ने डॉक्टर सांब पैसा मैं दूँगा यह डॉक्टर आप पैसों की ज़रा भी फिक्र ना करें गुड़ तो मुझे आप इसकी एक तस्वीर दे दीजे तस्वीर मैं दूँगा आपको प्रकाशी बाबु ने आपको किटनैप किया था जिसकी वज़ेसा आपको बहुत तकलीफ हुई थे फिर भी आप बाबु की मदद करना चाहतें क्यों वह इसलिए कि बंडारी मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है और उसने बाबु को मेरे खलाब एक हत्यार की तरे इस्तिमाल किया और अब मैं उसी हत्यार से उसे मात दूगा लेकिन प्रकाश बाबु बंडारी को पता नहीं चलना चाहिए कि बाबु अभी तक जिंदा है नहीं तो आप तो उसको मेने को जानते हैं ना आप समझ गए ना बाबु को तो तुम भी नहीं फैशान पाओगे तो बंडारी क्या पहचा देगा क्या मतलब मतलब यह है कि मैं बाबु को बाबु का नहीं एक नया चेहरा देना चाहिए किसका है पंडारी के छोटे बेटे मॉन्टी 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 थे कंगा है साथ ही अगर कल तक पेमेंट डिविच कश मारए अब के पास ब्हुटब अपके पस नहीं इसिंफ नहीं मॉट नहीं चाहिए और आ Κल से घ्मर यह पुर नहीं चाहिए अउक इन ? वांटी, हाई डाइड, हाई, बेटा बहुत हो गया ऐशोहराम, बहुत हो गई तुम्हारी आयाशी, अब अपने भाई विक्की की तरह हमारे धंदे में दिल्चस्पी लिया करो, ओके, डाइड, ये आपके छोटे मोटे धंदों में मुझे कोई दिल्चस्पी नहीं है, अच्छा, तो ये कहना चाहरा है कि हमारा ये कारोबार चोटा-मोटा है, तो तेरे हिसाब से बड़ा धंदा क्या है मांटे, ड्रग्स का, जब मैं आस्ट्रेलिया में तब मैंने कोई पढ़ाई वड़ाई तो की नहीं है हाँ ड्रग्स के ओपर रिसर्प जरूर किया है और बहुत से ड्रग डीलर से दोस्ती भी है मेरी आप सिर्फ माल खरी दिये बाकी काम आप मुझ पर छोड़ दी जा शाबाई श्वांटी भंडारी आज तुने सावित कर दिया कि तू मेरा पेटा है थैंक्स एड ओके डाड अ हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है करिश्मा हो आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब क्या बात है लेकिन इस सब्सक्राइब और यह तो मैं नहीं हो यह बढ़ी मेरी लेकिन यह चेहरा मौन्टिका कैसे तुम्हारे चहरे पर यह नहीं लगाया है जिस भंडारी ने मुझे चाल से मारने की कोशिच की, तुमने उसी की पेटे के चेहरा मेरे चेहरे पे लगा दिया, पॉलो, ऐसा बदला क्यो लिया तुमने? देखो बाबु, बदला तो ये लेना चाहता था भंडारी से, हा मिया, देखो अगर भंडारी को पता चल लाएगा कि तुम अबितर लिंदा हो, तो तुम क्या समझते हो? कि वो तुमको छोड़ देगा? नई, वो तुमको जान समार देगा. पंडारी तुम्हारी मौत की खुशी मनाएगा और तुम उसका बेटा बनकर उससे पारबाद करते होगे क्योंकि तुम पंडारी के लिए काम करते थे इसलिए तुम मौंटी और उसके घरवालों को अच्ची तर से जानते हो याँ पंडारी से बदला तो पूरा हो जाएगा लेकिन मेरी जिंदगी मेरी जिंदगी तो सूनी रह जाएगी एक चेहरा ही तो था मेरे पास जिसे मेरे आधा का प्यार पासकता था जेको बाबू, प्यार दिल से किया जाता है, चेहरे से नहीं, और वैसे भी वो चेहरा एक दीवार था तुम्हारे और राधा के बीच, जब भी वो तुम्हें देखती थी, उसे अजय की याद आती थी, अब वो दिवार टूट चुकी है, अब जब वो तुम्हें देखेगी उसे तुम, सिर्फ तुम नजर आओगे, अजय नहीं, भंडारी से बदला लेने के बाद, राधा से तुम्हारी शादी होगी, ये बल्लू का वादा है तुमसे, मैं जानता तो राधा को कितना प्यार करते हो, वैसे भी राधा को जब मैं देखता हूँ सफेद साड़ी में जो मुझ पर गुजरती है, उसका मैं भयान नहीं कर सकता, बहराल, मैं दिल से चाहता हूँ, कि तुम्हारी वर राधा की शादी हो, तुम दोनों एक दूसरे को हो जाओ, चाहरा तो पतल क्या, बढ़ावास, मिल गई, मिल गई, मिल गई, मिल गई, मिल गई, इस टाहर की हवा किसने निकाल दी, अजे, अच्छ, अब यो टेक्सी कहां मिल गई, यार, अगे तकसी, है यार टेक्सी, हु झेल, तकसी, हाँ, यार अगे चुणे जू भंडारी यह को, अचलो, तरह को ज़दी है कर अघा एक अगा उतर उतरो आगया तुमारा जुहू बंडारी आउग आप हूँ अरा अरह हुआ अरा आमसे और कि इसनी घरा पीते आप हमा में वह फिल्म देखिजीं रहा हुआ अअ उसने बोला था बच्चे ने क्या बोला था दाु कि यह भरा है आप म करनी पड़ेगी मैं करूँगा पंपिंग तुभारे लिवर की अबे यह तु जानता नहीं मैं किसकी अउलाद हूँ जानता हूँ अच्छा चरीके से जानता हूँ तू एक बहुत बड़े हरामी की अउलाद है अगर मैं अपने घर नहीं पहुंचा न तो मेरा बाप पुरे शहर में आग लगातेगा घर तो मांटी ज़रूर पहुंचेगा लेकिन तुम नहीं यह मैं जखेगा नहीं दूँ यह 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 शिछशना हूँ यह यह में जड़े नहीं तू यह को यह यह को यह तुम कौन हो? उतारता है कि नहीं? तु सच्चा ही देख रहा है चल, कपड़े उतार लेकिन क्यों? उतारता है या दू? अमा मिया कपड़े उतार दो, नी तो और भाद मारेगा ये उतारता हूँ निकालता हूँ प्याँ प्याँ येख यूड़ें हाँ अंडे प्याँ ये जिए ब्स्तूश्ट प्याँ झाल लेवाचे लेवाचे तुकर जो कि अंुट आप करने कहाएं इसका मतलब मुझे नहीं पेरचाना बेटे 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 बेट तांव भंडारी है एक हाँ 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 तूने डिसाइड कर लिया है कि तुझे हमारे कारोबार में को इंट्रस्ट नहीं है तो रग्स का धंदा करेगा वो क्या है डैड कि ड्रक्स के धंदे में प्रॉफिट बहुत है और आपका धंदा ऐसा है कि सारे करप्ट आफिसर्स आपके खरीदे हुए है जो आपको कभी पकड़ती ही नहीं लेकिन अगर इन आफिसर्स का ट्रांसफर हो गया और इनकी जगा पर कोई इमानदार आफिसर आ गया न तो आप सब लोग पकड़े जाएंगे और सारा काम चौपट हो जाएगा पांटी तेरा बाप उनका भी बाप है मैं कोई धर्मात्मा नहीं हूँ कि गरीबों के लिए हॉस्पिडल्स और विद्वाओं और सताय हुए लोगों के लिए अनात आश्रम खोलू मेरे हॉस्पिडल्स में मरीज काम मेरे वो शूटर्स जादा होते हैं जो जेल से भाग कराते हैं और मेरे अनात आश्रम में हत्यारों को जखीर आच छिपा होता है सारे हत्यार वहीं से सपलाई होते हैं बहुत शातिर हो भेंडारी है वा डाड, आप वाके बहुत शातिर आदमी है, काम की बात की जाए, मैं ड्रग्स का ओडर दे दू न, तो डीलर से बात कर देगा, हाँ जरूर कर लूगा डाड, ओके, डाड, अभी मैं सुने जा रहा हूं, मुझे भात नहीं दा रही है, हाँ बेटर जा, जा जा कर सो, जा चाहिँ बितर चाहिए, हाँ ऐनाव के बाता हुआ, जा बाता हाँ, हाँ, जािए, शाला, जाबश, मोच्ट में जाओ, जब भाता ह 총andayan हाँ। क्यों इतनी शारापीता है बागबारे इसे इसे जा बढूर कर तुनी रहा हुग ah अरे मौंटी बाबा का हुआ करता तुमी इप उठ्थ उठ्था अब आई नहीं और दा सूप WASiesen डंडल में लान चेजर किया श्बाल के सबार चाहां के सबार के सुन तर नहीं डिल आप बिस दो चाहां मेरे कम्रें की अ अ इस्टा था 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 हूर हौर ह२ इतने जाओ आप ठीजा deja तुझा एलग तारुपे के गरता था ताम निकाल दिया तो यह है मॉन्टी का कमरा अंकल अरे मोना तुम तो मॉन्टी के साथ नहीं आई पहले वो आया और अब तुम आ रही है पाच घंटे से मेरिट में उसका इंतजार कर रही हूं और वो घर आ गया कहा है वो वो तो अपने कमरे में है मुझे परिशान करके वो आरा कर रहा है अभी ठीक करती हूं हां लेकिन जरा यार से ठीक करना है मॉन्टी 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 लगता है कोई आ रहा है मॉन्टी वेर आ यू मॉन्टी मॉन्टी कौन हो तुम अच्छा मैं कौन हूं पहले तो तुम यह बताओ कि तुम किसके साथ थे पाच घंडे से मैं तुम्हारा इंदजार कर रही थी और तुम मुझसे पूछ रो कि मैं कौन हूं यह कहीं मॉन्टी की गर्फरेंड तो नहीं है अ अ ओ ढर्ली आइम सो सॉरे अच्छुली वो वो क्या है कि कुछ ज्यादा ही पीली थी इसलिए घर चला है अच्छा नशाथारना मुझे खूब आता है अ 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 कर दो कर दो दो कर दो हमारे सारे अड़ों पर पुलिस का चापा पड़ चुका है हमारे ड्रग्स भी पखडेगा है और बाद वत तबाह हो गहा है संबह भी नहीं आता था आखिर बीस साल से हमारे अड़े चलंश और पुलीस को भनक कुती हुई, वो खतार कौन होसके जिसने पुलीस को खबर की है, कौन? मंदारी साहब मंदारी साहब पुलीस फोर्स किसी भी वक्त यहां पहुच सकती है दिश्बांडे सच-सच बताओ कि पुलीस का ख़बर किस ने दिये है मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगा यही तो बताने आया हूं साहब क्योंकि पुलीस फोर्स गरिफ्तारी का वारेंट लेकर आपको ढूंड रही है अब आपका बचना बहुत मुश्किल है दूसरी बात और क्या आपके कारनामों और नंबर दो के अड़ों की डिटेल्स के इंफॉर्मेशन पुलीस को जिस नंबर से मिली है वो फोन नंबर है यह नंबर हाँ यही नंबर है बंडारी साब मैंने अपना काम पूरा कर दिया है अब इसके पहले की कोई मुझे यहां देख ले मैं यहां से चलता हूं क्योंकि पुलीस फोर्स किसी विवक्त यहां भी आ सकती है गुड़ लक हाँ जब जहाँ डूबने लगता है तो सबसे पहले चुवे दोड़ जाते है अब देखते जाए भंडारी क्या क्या होता है क्या बात है डै यह यह फोन नंबर किसका है यह नंबर हमारे घर का है इसी नंबर से पुलिस को सारी डीटेल्स दी कहीं थी कौन हो सकता है अखर यह गद्दार है कौन मैं समझ गया मैं समझ गया कि यह गद्दार कौन है और मैं उसे अभी और इसी वक्त खातम करूंगा कौन है वो मॉंटी हमारे सारे धंदो और अड़ों के बारे में या तो आप जानते हैं आप जानते हैं या मैं जानता हूं और हमारे अलावा यह अराम खोर जानता है कि वसी अरुव है ऐस यह जाता हैं यह इrec है कि इस रूम का यह नंबर है उसमें हमारे आला जाता है तो हर सकहर इसकी मौत गदार की यही सदा होती है गदार वो नहीं है डएड़ यहां के से है ता कि अधिक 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 है जो आपके सामने कि अधिक अधिक काड़ी आपको अधिक देड लगता है यह पुलिस की कोई चाल है यह मेरा हम्षकल भेजकर वह हमें पकड़ने के कोई चाल चल रहे है नहीं डैड मैं ही आपका असली मॉंटी हूँ इस हम्षकल ने मुझे किड्नाप करवा कर रखवाया था और यह मेरी जगह आकर आपको भी बरबाद इसी ने किया कि इस यह मुझा करके करने मां जाता हूँ कैने हुए और इसी वक्त खटम कहते ना चाहता हूं विक्की भाइया आप सम्झाये ना डाड़ी को डाड़ी मैं मौंटी हूँ फाट आपका मौंटी हूँ आपका अफ़ी अप जॉर्ड रिवाल्वर है आप कॉली मार दीजे से कॉली मार दीजे आप इसकी बातों में बिल्कुल मताना, यह बहुती चालाक और शातिर आत्मी है, यह बाप के हाथों बेटे का खून करवाकर आपको कमजोर बना देना चाहता है, ताकि आप आसानी से पकड़े जाए, जैड, यह सही कह रहा है, इसे कोली मार दो, नहीं डैड, मौन्ती मैं ही हुझ नहीं है, इसके आने के बाद धी है, बर बाद गूम Works, आप सोची इसकी आने के बाद धी आप बर भाद हूय component जब दोनों सच बताओ कि असली पांटी कौन है? मैं हूँ डैड. नहीं डैड, मैं हूँ डैड. डैड यापको बातों में उजाए रखना चाहता है, ताकि यहाँ पर पुलिस आ जाया और अम सब गिरफतार हो जाए. यह भी हो सकता है, डैड यह सही करहा है, इसे गोली मार दो. नहीं डैड, इसके सच्चाही सामने आ सकती है, इसलिए यह पुलिस का नाम लेकर आप लोगों का माइंड डाइवर्ट करने के गोशिश करा है. डैड, डैड, जान दीजे, अब यह फाइनल बात है, यह सही करहा है, इसे गोली मार दो. डैड, इसे गोली मार दीजे. पुलिस यहां कभी भी पॉँच सती है. एक काम करते डैड, पुराने गोदा में चलते हैं. आ तो बिलकुल ठीक क्या रहा है. ठीक, ठीक. इसे भी ले चलते हैं. एई, चल्द. डैड, वो? एई, शट आप. अबन. अबन. डैड, यह है आपके हत्यारों का गोडाउन. अब तो आपको यकीन हो गया होगा, कि मैं ही आपका मॉंटी हूँ. डैड, यह सही कह रहा है. इसे गोली मार दो. मार दो. डैड़ी, आप इस चालबास की बातों में बिलकुल मताना. अरी, जब पुलिस को इस गोदाम के बारे में पहले से ही पता चल गया है, तो इसे भी इस गोदाम के बारे में पहले ही पता चल गया होगा. हाँ, वेरी गुड, मॉंटी, वेरी गुड, डैड, अगर और किया जाए, तो ये भी तो सही कह रहा है डैडी, अगर आपको अब भी यकीन नहीं आए, तो आप आईए, मैं आपको ऐसी बात बताना चाहता हूँ, जो मेरे और आपकी अलाबा किसी को नहीं मालू जिसे सुनकर आपको यकीन हो जाएगा, की मैं ही आपका मॉंटी हो, अगया, पाये मेरे भई के ड्यूपले के ड्यूपलिकेट, मुझे तो पता चल गया कि ये मेरा बेटा मॉंटी है पर तू कौन है तेरी परपादी और तेरी मौत मेरे घर में रहकर मुझे बर्बाद करना चाता था मेरे बेटे को मेरे हाथों से मरवाना चाता था सच सच बता कि तू कौन है कौन है तू वो मैं बताता हूँ अच्छ उट उट अच्छ उट अच्छ उट है उर इचम घां बहा है पूले करी है करूछ पूले झाल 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 कर दो चूर मारति नैंदार आपकार को रहा हुए चाहिए मौन्टी को तेजाव में ठेंकर भन्डारी के खांदान को हमेचा के लिए भी खौतम कर दिया तुमने कि यह सब क्या हो रहा है और तुम कौन हो कि यह मॉंटी है मंधारी का बिटा हुआ अफसोस इस बात का है कि मैं मुझरिम का बिटा हुँ कि यह और अब तो उनके गुनाहों का अंत भी हो चुका है और और मैं अपने बाप का नाम अपनी जिन्दँगी से हमीशा हमीशा के लिए मिटा चुका हो है और मेरे बाप की जो प्रॉपटी इसे मैंनात अचरम के नाम करना चाहता हूं वाह आज से मैं अपनी एक नई पहचान बनाना चाहता हूँ अपनी एक नई दुनिया बसाना चाहता हूँ शराफत और एमानदारी के तुम्हारी उस नई दुनिया को मैं अपने हाथों से बसाओंगा मॉंटी और उस नई दुनिया में तू अपनी राधा के साथ कदम रखेगा